हलो दोस्तों फिर से स्वागत है एक बार हमारे यूट्यूब चेनल पूजा फैसन बूटिक पर दोस्तों आज हम आपको बताने वाले जो सूट हमारे गले की कड़ाई होके आते हैं आगे से तो वो गले ब्रोड होते हैं दोस्तों तो कस्टुमर अगर बोलते हैं कि गला हमें यकाल कर सकते हैं तो आज के बारे में बताने वाले हैं है दोस्तो यह वारे पार इसी देखिए घ। सब्सक्राइब वीडियोगों लेते हैं लेकिन कई कस्टुमर नहीं पहनते गला बॉर्ण क्योंकि उनको दिक्क्त हो थी कंदी से गला गेड़ने लगता है तो आज पर लिए कि बारे में बताने वाले है और दोस्तों हमने वैसे गले की की ब्रॉडिंग का एक वीडियो ब्रोडिंग कम करना है तो इसी के बारे में आज हम बताएंगे तो चलते हैं मसीन पर रेंत्विन और इसकी की कि ब्रोडिंग कम करके आपको बताते हैं है तो दोस्तो अब गला कितना है तो शुत्र दो अलाग्यव का सहीं को दिखाते हैं अब उने 7 इंच गला ब्रॉड है तो इसे हमें 5.5 इंच गला ब्रॉड रखना है 5.5 इंच से ज्यादा गला ब्रॉड नहीं करना तो इसे हम किस तरह से करेंगे अस्तर वाला सूट है हमारा तो यह हमने अस्तर कटिन कर रखा है साथ में और ये देखिए गला हमारा ब्रॉड है 5.5 इंच तो हमें इसका भी 5.5 इंच ब्रॉड कम करना है तो हम किस तरह से करेंगे ये देखिए सबसे पहले हमें सूट को इस तरह से उल्टा करके पकड़ लेना है फोल्ड करना है हमे और दोस्तों यहां से और कड़ाई का सेंटर विल्कुल हमारा बराबर होना चाहिए कम ज्यादा ना हो अब इस तरह से मिलाने के बाद में यहां पे हम 20 सेंटर इसका बना लेंगे अच्छी तरह से अब दोस्तों हमें गले की ब्रोडिंग ना अपनी है तो गला ब्रोडिंग हमें 5.5 इंच रखना है तो यहां पर हम रखेंगे पौने 3 इंच पर और पौने 3 इंच के बाद में दोस्तों हमें यहां पर निशान लगा लेना है इस तरह से अब यह निशान लगाने के बाद में हम क्या को गरेंगे सम्सक्रार के लिए हैं इसकेल की मदब से अव करना चाहते है निशान लगाना चाहते हैं तो इसकेल की मदब से लगा लें या फिर आप इंची टेप को इस तरह से रख लें और यहां गले के बिल्कुल थोड़ा सा पहले ही आप चाहिए इसे उपर रखें इंची टेप को और इस तरह से निशान लगा लें इसमें यह देखिए हमने इस तरह से निशान लगा लिया गले के हमने थोड़ा सा उपर ही रखा है अब हमें करना क्या है इस गले में जहां से हमने निशान लगाया जितना हमें ब्रोडिंग रखना है उस निशान पर हमें सिलाई लगा लेना है तो यह जब हमने सिलाई लगा लिया है अब दोस्तों हम गले को देखते हैं कि हमारा ब्रोड गला कितना है अब गले को हमें नाप लेना है यह दोस्तों गला हमारा साड़े पांच इंच बिल्कुल तयार आ चुका है अब इस गले को हमें पलटना की सिसाब से इस तरह से हमें कमीज के पल्ले को रखना है और दोस्तों यह जो निशान है तो हमें इसकी तरफ रखना है जो कड़ाई हमारा मेन है कपड़ा की तरफ और यह हम जो 20 सेंटर पे हमारी क्रीज टूटी हुई है प्रस्ट से हमने तोड़ रखा है तो वह पहले में सिलाई लगा देना भी सेंटर में दोस्तों नीचे हमें सेंटर बिल्कुल बराबर मिला लेना कम ज्यादा नहों तो दोस्तों इस तरह से हमने सिलाई लगा लिया है अब सिलाई लगाने के बाद में हमें क्या करना है हम यहां से सेंटर बराबर मिलाएंगे और जितना हमें गले की हुआ है ये अस्तर में तो इसी कट के बराबर से हमें पलटना है तो यहीं से रखेंगे और मसीन को और हमें अब सिलाई कड़ाई के बराबर से लगा देना है तो इस तरह से हमने सिलाई लगा दिये अब दोस्तों में एक पैर का माजन रखे एक्स्ट्रा कपड़ा कटिन कर देना है इस तरह से कटिन करने के बाद में अब दोस्तों में छोटे-छोटे से यहाँ पर कट लगा देना और यह धियान रखना है कि हमारी सिलाई कटने ना पाए तो इस तरह से हमने कट लगा दिया है अब हमें क्या करना है ये देखिए गले में फिनीसिंग देने के लिए हमें ये जो दबाव हमारा तो अस्तर के तरफ कर लेना है और इसके बिल्कुल लब पे हमें सिलाई लगा देनी है तो इससे क्या होगा कि जब गले को हम अंदर के तरफ अस्तर को फोल्ड करेंगे तो दोस्तों, बहुत फिनीसिंग से हमारा गला पलटा जाएगा तो देखिए, इस तरह से हमने सिलाई लगा लिया है अब हमें क्या करना है? अस्तर को हम बिल्गूल इसी के बराबर से जहां से हमने अस्तर को टैज किया तो इस तरह से फोल्ड करना है और फोल्ड करके जोस्तों अब हम लब पे सिलाई लगा देंगे तो दोस्तों इस तरह से हमने गले को पलट लिया और इसकी हमने ब्रोडिंग कम कर दिये अब हम आपको गले की ब्रोडिंग नापके दिखा देते हैं कि गले की हमारी ब्रॉडिंग कितनी है सादे पांच इंच अगर आपको इम राइडरी वाले गले की ब्रॉर्डिंग कम करने का वीडियो पसंद आए तो लाइक और कमेंट से जहरूर करें दोस्तो चैनल को सुस्क्राइब कर ले और साथ ही बेल आइकन को क्लिक कर दें और और को भी क्लिक कर दें ताकि हमारी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहा तो दोस्तों अगले वीडियो मिलते हैं कुछ नया लेके तब तक के लिए थंक्ये फॉर वाचिंग